चौदह, चौदह महीनों से जिस, जिस घड़ी का इंतजार था, चौदह महीनों से जो भारतीय फैन बेस जिस न्यूज का इंतजार कर रहा था वो फाइनली आ चुकी है। ऋषभ पंत चौदह महीने पहले अपने दिल्ली के घर से उत्तराखंड जा रहे थे अपनी मां से मिलने, और उस वक्त पर उनका एक्सीडेंट हो गया था उनकी कार से, एंड उनकी जान बाल बाल बची थी। जिस, जिस भयानक मंजर से वो गुजरे थे उसके बाद उनको काफी वक्त लग गया उन सारी चीजों से निकलने में, एंड डेफिनेटली बॉडी रेडी नहीं थी क्योंकि डबल फ्रैक्चर हुआ था, बहुत ज्यादा सिवियर कंडीशन थी उनकी। चौदह महीनों के इंटेंसिव केयर और इंटेंसिव रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम के बाद फाइनली अब जाकर ऋषभ पंत को यहाँ पर क्रिकेट रिज्यूम करने का मौका मिल रहा है। आईपीएल में खेलते दिखेंगे हमें ऋषभ पंत। बीसीसीआई का ऑफिशियल स्टेटमेंट आ गया है जो कि मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। तो बीसीसीआई का कहना है, आफ्टर अंडरगोइंग एन एक्सटेंसिव चौदह महीने का rehab and recovery process following a life threatening and road mishap on December thirtieth 2022, Rishabh Pant has now been declared fit as a wicketkeeper batter for the upcoming Tata IPL 2024। अब देखो, आईपीएल में इंक्लूजन होना तो इंपॉर्टेंट है ही ऋषभ पंत के लिए, लेकिन सबसे बड़ी रिलीफ जो इंडियन टीम को मिलेगी इस, इस पूरे सिचुएशन से वो है आपकी जो भी टेस्ट सीरीज आने वाली है ऑस्ट्रेलिया में, क्योंकि अभी काफी वक्त है। अगर ऋषभ पंत यहाँ से विकेट कीपिंग अपनी वापस से रिज्यूम करते हैं और बतौर बल्लेबाज अपने आप को रीस्टैब्लिश करते हैं आईपीएल में, क्योंकि वो दिल्ली के कप्तान भी हैं, तो आने वाली जो हमारी आईपीएल सीरीज है उसके बाद हमारा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है, तो T twenty world cup selection के लिए भी ऋषभ पंत अवेलेबल होंगे। और अभी इस वक्त पर टैलेंट पूल की अगर बात की जाए तो ईशान किशन, ध्रुव जुरेल, दि-, जितेश शर्मा एंड then आपके फिर संजू सैमसन एंड ऋषभ पंत, इतने सारे विकेट कीपर बल्लेबाज होंगे हमारे पास। तो वर्ल्ड कप स्क्वाड में सिलेक्शन के लिए एक और ऑप्शन अवेलेबल हो गया है। हालांकि ऋषभ पंत के नंबर्स टी ट्वेंटी अगर फॉर्मेट में देखे जाए तो इतने कुछ अच्छे नहीं रहे हैं रिसेंट टाइम्स में, लेकिन ये सारी बातें सेकेंडरी हैं। I think सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इस वक्त पर थी हमारे, हमारे फैन बेस के लिए, हमारे खुद की टीम के लिए, वो ये थी कि ऋषभ पंत कितने दिनों में फुल फिटनेस के साथ टीम में लौटने वाले हैं। हालांकि इस, इसके बीच में हमें अभी मोहम्मद शमी और प्रसिद्ध कृष्णा पे भी नई इंफॉर्मेशन मिली है। प्रसिद्ध कृष्णा के बारे में बीसीसीआई ने इन्फॉर्म किया है, the fast bowler underwent surgery on February 23rd 2024 on his left proximal quadriceps tendon. He is currently being monitored by the BCCI medical team and will resume rehab at the National Cricket Academy soon. He will not be able to take part in the upcoming Tata IPL 2024. तो प्रसिद्ध कृष्णा तो पूरी तौर पे आईपीएल के इस सीजन से बाहर हो चुके हैं। उसके बाद मोहम्मद शमी, जिनकी भी अभी हाल फिलहाल में सर्जरी हुई थी, the fast bowler successfully underwent surgery on February 26, 2024 for his right knee, for his right heel problem. He is currently being monitored by the BCCI medical team and is ruled out of the upcoming Tata IPL 2024.
तो गुजरात टाइटंस के लिए काफी बड़ा झटका लगा है, क्योंकि यहाँ पर मोहम्मद शमी उनके हाईएस्ट विकेट टेकर थे पिछले सीजन में 28 विकेट के साथ, और जिस तरह की परफॉर्मेंस मोहम्मद शमी की इस बार के वर्ल्ड कप में रही थी, उन्होंने इकलौते दम पर बहुत सारे मैचेस टीम इंडिया को जितवाए। हालांकि अनलकीली हम फाइनल हार गए थे। तो यहाँ पर काफी बड़ा सेटबैक लगा है आपके गुजरात टाइटंस की टीम को। और शुभमन गिल जो कि इस साल कप्तानी करने वाले हैं गुजरात टाइटंस के लिए, उनके ऊपर अब खासा प्रेशर होगा, क्योंकि एक एक्सपीरियंस बॉलर, एक विकेट टेकिंग बॉलर उनके पास नहीं होगा। लेकिन अभी जो tata IPL शुरू होने से पहले ये जो बड़ी बड़ी न्यूज आई है दैट हार्दिक पांड्या ने फुली फिटनेस गेन कर ली है, आपके ऋषभ पंत ने फुली फिटनेस गेन कर ली है, तो ये आने वाले हमारे T twenty world cup squad selection के लिए काफी अच्छी न्यूज है। और डेफिनेटली आपके जो अभी डाउन अंडर आपकी टेस्ट सीरीज होगी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी, उसके लिए आपके लिए काफी बड़ी न्यूज है ऋषभ पंत की फुल फिटनेस की। ध्रुव जुरेल को मैं चाहता हूं टीम में कैरी होते देखना, मैं चाहता हूं कि ध्रुव जुरेल को आगे खिलाया जाए, टीम के साथ बना के रखा जाए। बट ये जो न्यूज आई है, ये जो आप बोलोगे एक बहुत लंबे टाइम से इस न्यूज का इंतजार था, वो जिस वक्त पर आया है और जिस सिचुएशन में आया, I think वो काफी काफी बड़ी बड़ी न्यूज है। एंड डेफिनेटली अब ईशान किशन के ऊपर प्रेशर होगा। देखो, ऋषभ पंत का सिलेक्शन या ऋषभ पंत की अवेलेबिलिटी बहुत सारे प्लेयर्स का जो इंटरनेशनल करियर है वो डाउट में डाल देती है, और ऑलरेडी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लूज कर चुके हैं ईशान किशन यहाँ पे, तो ईशान किशन के लिए आने वाला जो आईपीएल सीजन है वो बहुत क्रूशियल होने वाला है। He has to perform, there is no if buts maybes. उसको अगर वर्ल्ड कप में स्क्वाड में जाना है तो डेफिनेटली यहाँ पर आपके ईशान किशन को परफॉर्म करना पड़ेगा। मुंबई नई कैप्टनशिप के अंडर आने वाली है, हार्दिक पांड्या लीड करेंगे टीम को, तो ईशान किशन के ऊपर अब यहाँ पर एक और चीज है कि हार्दिक पांड्या आने वाले रोहित शर्मा के वर्ल्ड कप के बाद कप्तान बनने वाले, तो उनको हार्दिक पांड्या का कॉन्फिडेंस भी जीतना है। एंड डेफिनेटली फ्रेंचाइज क्रिकेट आपका आपको टी ट्वेंटी फॉर्मेट में जगह दिलवा सकता है, लेकिन लॉन्गर फॉर्मेट में ईशान किशन को डोमेस्टिक में जाकर अपने आप को वापस से टेस्ट करना पड़ेगा। आईपीएल यहाँ पे ऋषभ पंत खेलेंगे, अब देखना यह है कि बतौर इंपैक्ट प्लेयर खेलते हैं या बतौर आपके विकेट कीपर बल्लेबाज खेलेंगे, क्योंकि यहाँ पर ऋषभ पंत ने ट्रेनिंग तो रिज्यूम कर दी थी कीपिंग की, आपने वीडियोस भी देखी होंगी, बट क्या फुली फिटनेस लेवल गेन कर चुके हैं ऋषभ पंत के आपके 20 ओवर तक कीपिंग कर पाए? क्या उनकी बॉडी अभी उस आपके फिजिकल स्टेट पे रीच कर गई है जहां पर वो मैच डे का जो प्रेशर है वो बेसिकली अपनी बॉडी के ऊपर डाल पाए? क्योंकि मैच के दौरान करना कीपिंग और आपके ट्रेनिंग सेशंस में करने कीपिंग में बहुत फर्क होता है, क्योंकि आपको मैच में according to the situation react करना होता है। आप प्रैक्टिस के टाइम पे अपने मन मुताबिक जिस तरह की आपको प्रैक्टिस करनी है उस तरह की प्रैक्टिस आप कर सकते हो। तो रिफ्लेक्सेस ऋषभ पंत के कैसे होंगे वो हमें देखना पड़ेगा। दिल्ली की टीम में बतौर आप बोलोगे विकेट कीपर बल्लेबाज काफी सारे हैं, आपके क्रिस्टन स्टूप हो गए, then आपके शाई होप वगैरह हो गए, तो ऑप्शंस काफी सारे हैं उनके पास। लेकिन यहाँ पर ऋषभ पंत की मौजूदगी ही आपके डगआउट में और आपके बल्लेबाजी खेमे में काफी जरूरी है, क्योंकि लास्ट ईयर अगर आप देखोगे बहुत ज्यादा ओवर डिपेंडेंसी थी यहाँ पर डेविड वार्नर के ऊपर, और कहीं ना कहीं उसी के चलते काफी ज्यादा स्ट्रगल भी करना पड़ा था यहाँ पर आपकी दिल्ली की टीम को। दिल्ली की टीम ये होप में होगी कि ऋषभ पंत का बल्ला इस बार चल जाए आईपीएल में, क्योंकि ये स्क्वाड जो है पोटेंशियल होल्ड करता है आगे जाने का, प्लेऑफ्स खेलने का, बट उसमें ऋषभ पंत का बतौर बल्लेबाज का कंट्रीब्यूशन होगा वो काफी हद तक दिल्ली का ये सीजन डिसाइड कर सकता है। गुजरात, और आप बोलोगे यहाँ पर मतलब गुजरात में आपकी नामौजूदगी शमी की काफी बड़ा एक चिंता का विषय बन सकती है, बट उन्होंने यहाँ पर ऑलरेडी प्लेयर्स अच्छे खासे साइन कर रखे हैं जिससे उन्हें इतनी दिक्कत नहीं होगी। बट हाँ, मोहम्मद शमी अगर आईपीएल के बाद फुली फिटनेस गेन कर लेते हैं तो डेफिनेटली उनको वर्ल्ड कप में स्क्वाड सिलेक्शन के लिए कंसिडर किया जाएगा। हालांकि ऐसा माना जाता है कि मोहम्मद शमी आपके टी ट्वेंटी फॉर्मेट के उतने अच्छे बॉलर नहीं बचे हैं। उन्होंने आईपीएल में डेफिनेटली यहाँ पर पिछले साल 28 विकेट लिए थे, बट यहाँ पर मोहित शर्मा ने भी 26 विकेट लिए थे। तो आईपीएल के बेसिस पर पूरा सीजन जज कर लेना या फिर एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट में पार्टिसिपेशन बेसिकली दे देना वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अर्शदीप भी हैं कंटेंशन में, देन आपके अगर आप बोलो डोमेस्टिक में यश दयाल वगैरह का भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, एंड then आपको पता है मोहम्मद सिराज हो गए आपके, एंड आपके फिर बुमराह हो गए, ये सारे गेंदबाज आपके ऑलरेडी कंटेंशन में होंगे। तो अब यहां से आईपीएल सीजन बहुत सारे प्लेयर्स का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का जो ड्रीम है वो क्लियर कर सकता है। अब ऋषभ पंत के आने से खासा प्रेशर होगा जितेश शर्मा पे भी, क्योंकि उनको ना सिर्फ बतौर विकेट कीपर बतौर बल्लेबाज भी परफॉर्मेंसेस देनी पड़ेंगी इस आईपीएल सीजन में। तो लेट्स सी क्या होता है क्या नहीं होता है। आ, पंजाब के बारे में बात करेंगे और हमारा जो आईपीएल का स्क्वाड रिव्यू चल रहा है उसमें अगली टीम आपको कौन सी चाहिए वो हमें बताना मत भूलिए कमेंट सेक्शन में। और आपको क्या लगता है ऋषभ पंत का ये जो इंक्लूजन हुआ है, ऋषभ पंत को यहाँ पर टीम इंडिया के लिए अब कंटेंशन में उतारा जाएगा इस आईपीएल सीजन के बाद, तो क्या ऋषभ पंत को हमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खिलाना चाहिए परफॉर्मेंसेस के हिसाब से नहीं, बट क्योंकि उनकी पेडिग्री इतनी हाई है उसके हिसाब से, या फिर आपको लगता है कि नहीं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बेटर ऑप्शंस है हमारे पास और कहीं ना कहीं ऋषभ पंत के नंबर्स जो है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में वो शायद आपके बाकी प्लेयर्स का चांसेस किल कर सकते हैं और वो डिजर्विंग भी नहीं होंगे इस वक्त पे। बाकी आपको क्या लगता है यहाँ पर ये दिल्ली का सीजन कैसा जाएगा? हमारी वीडियो चेकआउट करना मत भूलिएगा, जिसका आपको आई लिंक दिख रहा होगा ऊपर। तो don't forget to check out हमारे स्क्वाड रिव्यू जिसकी हमने प्लेलिस्ट बना रखी है। तीन टीमों का हम स्क्वाड रिव्यू कर चुके हैं ऑलरेडी, चार टीमों का, तो वो चेकआउट करना मत भूलिएगा। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो please subscribe to Cricbait for daily cricketing content. बाकी इसी के साथ मैं आपसे लेता हूं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।